कि नमस्कार दोस्तों मैं विकाज एस्वाल आप सो भी का एक बार मैं फिर से स्वागत करता हूं आप देख रहे हैं को मल विजन दोस्तों आज हम लोग सीखेंगे किसी भी टेक्स्ट को जो भी हम टेक्स्ट लिखते हैं जो भी टाइप करते हैं तो उसमें आउटलाइन कैसे लगाते हैं उसमें सैडो कैसे देते हैं और उसमें ब्लैंड टूल का इस्तिमाल करके उसको थ्रेडी भेक कैसे दे सकते हैं तो आ और नहीं जानते हैं जो लोगम नए उन्नों पर लिए तो बहुत ही फायदयमन्द होने वाला क्योंकि अक्सर ऐसे प्रवलम आते रखते हैं अब हम स्कुलाइब कर लेते हैं जैसे मतलब भारतमहान हम इसको हिंदीम कर लेते हैं जैसे यह हो गया आफ हमें इस पन आउटलाइ आजाएगा और लेफ्ट क्लिक करेंगे तो इसमें कलर फिल होगा इस तरह से कलर फिल होगा और जब राइट क्लिक करेंगे तो इसमें आउटलाइन आगा तो आप लोग देख सकते हैं कि इसमें इस तरह से लाइन लाइन इसाद दिख रहा है और उतना परफेक्ट नहीं लग यहां से एरलाइन पर क्लिक करेंगे उसका थोड़ा साथ हम लोग थिकनिस बढ़ा कर देते हैं मोटा हो जाएगा इसको हम इतना रखते हैं अच्छा रहेगा और इस तरह से आप देख रहे हैं तो एक और नर जैसे है उसी तरह से परफिक्ट रहेगा अगर आप नीचे वाले यहां पर भी हैंड फिल इस पर टिक कर लेंगे और स्केल इमेज अब ओके कर देते हैं आप लोग देख सकते हैं हमारा बिल्कुल पर्फेक्ट आ चुका है हम थोड़ा सा आउटलाइन और बढ़ा देंगे हम इसको और थोड़ा सा मोटा कर दे रहे हैं ताकि अच्छा लगे कुछ ज्यादा हो गया है है थोड़ा सा हम यहां से पतला कर लेंगे हैं यह हमारा देख लिजिए अच्छा लगने लगा है अब हम इसी पर इसी टेक्स पर कैसे देंगे इसका हम इस्तिमाल करना सुखेंगे इस टूल का इसका नाम है ड्रॉप सैड़ टूल तो आप यहां से इस पर क्लिक करेंगे और हम ठीक टेक्स्ट पर क्लिक कर करेंगे तो यहां पर देखिए नीचे इसके नीचे ठीक नीचे सेड़ आ चुका है आप इसको कम या ज्यादा यहां से कर सकते हैं इस तरह से आप इसको कम रखने चाहते हैं तो कम कर दिए इसका डार्कनेस ज्यादा होगा और इधर से कम थैं इससे स्पाल ने बलेक आ रहा है तो आप यहां से कलर इसका चेंज कर सकते हैं जैसे मेरा साड़ कर पेंद्ट इसके पिंक खोना चाहिए अप यहां से सिलेट कर सकते हैं तो यह होगया से घ्द और विसमें और कई तरह से आज से अभी हमने इसे से बिस्त से जब लिया ऑज लिप September दो या आ अभी इसको जहां तक देना चाहता है आप हुलहां दे सकते हैं अभी हम इसी को और कुछ में शीख लेटे हैं जैसे तो यहां से मीटे से और आप इसमें जैसाफ देना चाहिए अब देश सकते हैं आप देखिए हम जैसे उपर से लेंगे हैं तो फैने इस तरह से तो इस तूल हम लोग ने कर लिया अब हम इस पर आफे ब्लैंटतूल का इस्तिमाल करेंगे तो हम इसको एक कॉपिकर led से प्रेस करेंगे तो कोपी हो जाएगा हम इसको यहां से लेखें किडारे हैं कि अ अब इस पर हम ब्लैंट तूल का इफ्ञेक्ट है और इसको हम इस से अटेज कर देता है इस तरह से ब्लैंग टूल का इस्तेमाल करते हैं तो यह ज्यादा दूर हो गया है इसलिए इस तरह से लग रहा है तो हम इसको और पास कर लेते हैं अब हमें इसमें आउटलाइन में जो किनारे किनारे है उसका कलर हम को चेंज करना है तो हम इस पर नीशे वाले पर क्लिक करेंगे तो नीशे वाले पर हम राइट क्लिक करेंगे जैसे हमको एलो देना है तो एलो पर कर लिए जब पिंग देना है पिंग कर लिए ब्लू देना है ब्लू कर लिए इस तरह से आप राइट क्लिक करके आप दे सकते हैं अब हमें थोड़ा से और इसमें इफेक्ट डालना है तो हम उपर वाले पे क्लिक करेंगे जो उपर का मेरा भारत महान फ़ॉंट है उससे हम क्लिक करेंगे और जैसे हम यहां पे वाइट कलर लेलते हैं इसका आउटलाइन आ जाएगा और इस तरह से बहुत ही खुपसूरत द बने रही और आगे देखते रही हैं